बिना कोको पाउडर, बिना चॉकलेट कमपाउंट, बिना कोको बटर, आज हम बनाएंगे बोन बीटा से चॉकलेट हेलो स्मार्टीज, वेल्कम टू सीमा स्मार्ट किचन आज इस चॉकलेट को हम बोर्ण बीटा से बना रहे हैं इसका टेस्ट कैसा है और अगर आपके पास बोर्ण बीटा नहीं है तो आप क्या यूज़ कर सकते हैं ये भी मैं बताऊंगी मैं यूज़ कर रही हूँ 30 रुपीज वाला बोर्ण बीटा का पैकेट अगर कब से नापेंगे तो ये हाफ कब है और ग्राम में 75 ग्राम है हाफ कब बोर्ण बीटा को क्राइंडर में डाल कर महीन ग्राइंड कर लीज़े अगर आपके पास बोर्ण बीटा नहीं है तब आप कोई भी चौकलिट ड्रिंक जो दूद में मिला कर बच्चों को देती हैं उनमें से कोई भी चौकलिट ड्रिंक ग्राइंड करके same quantity में use कर सकते हैं ग्राइंड किया हुआ चौकलिट ड्रिंक side में रख दीजे गैस पर एक पैन चड़ा दीजे, इसमें डाल दीजे, हाफ कप चीनी, वन फोर्थ कप पानी, जितना आपने चीनी लिया है उससे आधा पानी लेना है फ्लेम ओन कीजे, जब तक चीनी मेल्ट ना हो जाए, तब तक चलाते हुए इसे कोक कर लीजे इस चाशनी से हमें एक तार की चाशनी तैयार करनी है, बीच बीच में चेक करते रहे, जब चाशनी कुछ इस तरह की थोड़ी सी ठिक हो जाए, चमज में चाशनी लिजे, थोड़ा सा ठंडा कीजे उंगली और अंगुटे की बीच में रख कर इस तरह से चेक कीजिए इस तरह का तार बन रहा है इसका मतलब है एक तार की चाशनी तैयार हो गई है फ्लेम लो कीजिए आधा छोटा चमच निम्बू का रस डाल दीजिए निम्बू का रस डालने से चॉकलेट खटी नहीं होगी बलकि शुगर के क्रिस्टल्स नहीं होगे इसलिए हम डाल रहे हैं निम्बू का रस और तुरंथी इसमें डाल दीजिए 2 टेबल स्पून बटर बटर आप सॉल्टेट अनसॉल्टेट कोई भी यूज़ कर सकते हैं हमने इसमें चीनी डाली है तो सॉल्टेट बटर का भी टेस्ट इसमें नहीं आने वाला है बटर को धीरे धीरे मेल्ट कर लेना है ध्यान रहे इस समय हमें फ्लेम को लोही रहने देना है बटर मिल्ट होते ही इसमें टाल दीजिए 2 टेबल स्पून मिल्क पाउडर मिल्क पाउडर आप कोई भी यूज कर सकते हैं किसी भी ब्रैंड का यूज कर सकते हैं मिल्क पाउडर मार्किट में बहुत ही आसानी से मिल जाता है मिल्ट पाउडर को चाशनी में अच्छे से मिक्स कर लेना है अगर आप मैनेज नहीं कर पा रहे हैं इस समय फ्लेम बंद कर दीजिए और इसमें डाल दीजिए क्राइन किया हुआ चोकलेट ड्रिंक मैंने बोन बीटा डाला है आप कोई भी चोकलेट ड्रिंक डाल सकते हैं और अब इसे भी इसी में अच्छे से मिक्स कर लेना है ध्यान रहे लंब्स नहीं होने चाहिए अगर आप फ्लेम को बंद रखेंगे तो बहुत अच्छे से बीना लंब्स का ये बेटर तैयार हो जाएगा इसलिए मैं कह रहे हूँ आप फ्लेम को बंद कीजिए और फिर मिक्स कीजिए मिक्स हो जाने के बाद फ्लेम को आउन कर देना है इस समय मैंने flame on कर दी है जो भी आपको लम्स दिखाई दे रहे हैं धीरे धीरे ये भी melt हो जाएंगे ये देखिए कितने अच्छे से melt हो गये हैं आप देख सकते हैं smooth batter ready हो गया है पूरा batter mix हो जाने के बाद में flame बंद कर देना है और इसी समय इसमें टाल दीजिए थोड़े से chopped किये हुए काजू थोड़े से chopped किये हुए अखरोट मेरे पास अखरोट बहुत कम थे इसलिए मैंने कम डाले हैं आप चाहें तो थोड़े ज़्यादा डाल सकते हैं बोन बीटा के चॉकलेट का batter ready है अब इसे set करने के लिए मैं यूज़ कर रही हूँ silicon mold आपके पास जो भी चॉकलेट mold है उसमें आप इसे set कर सकते हैं इस तरह से चमच की सहायता से डालते जाईए और उसके बाद में दो से तीन बार tap कर लीज़े उपर से चॉकलेट बहुत अच्छे से set हो जाएगी और अब रख दीजे आधे से एक घंटे के लिए fridge में फ्रीजर में नहीं रखना है फ्रिज में रखना है उसके बाद निकालिए ये देखिए चॉकलेट रेडी है इस चॉकलेट का टेस्ट थोड़ा सा चुई होता है जैसा कि केड़वरी एकलियर्स का होता है पर बहुत ही टेस्टी बनती है मुझे उमीद है आपको ये चॉकल जो भी आपको पसंद है क्लिक कीजिए मैं वहाँ आपका वेट कर रही हूँ